गांव बीका की ढाणी में छपरे में लगी आग से एक के बाद एक 11 सिलेंडरों में हुआ धमाका। शादी की खुशियों में लगा ग्रहण, आग से जला शादी का सामान। Churu जिले की Ratangarh तहसील के गांव बीका की ढाणी में घर में बने छपरे में अज्ञात कारणों से आग लग गई। इससे छप्पर में रखे एक के बाद एक 11 सिलेंडरों ने आग पकड़ ली और सिलेंडर में ब्लास्ट होने लगे। तेज धमाकों की आवाज के साथ ब्लास्ट हुए सिलेंडरों के चलते ग्रामीण दहशत में आ गए। घटना की भयावहता का अंदाजा इसी से लगा सकते हैं कि सिलेंडर 500 से 700 फीट दूर जाकर गिरे। सूचना मिलने पर Ratangarh नगर पालिका की दमकल पहुंची, जिसने काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। मामले के अनुसार बीका की ढाणी निवासी विद्याधर शर्मा के दो बेटे और एक बेटी की शादी चार से छह मार्च को है। घर में शादी की खुशियां मनाई जा रही थी। शादी में बनने वाली मिठाइयों और रसोई की तैयारियों के साथ साथ बेटी को दहेज में दिए जाने वाले सामान की भी खरीदारी विद्याधर ने कर ली थी। मजदूरी कर परिवार का लालन पालन करने वाले विद्याधर शादी के काम से बाहर गया हुआ था। तभी शादी में बनने वाली रसोई और बेटी को देने वाला सामान घर में बने एक छपरे में रखा था। छपरे में ग्यारह भरे सिलेंडर भी रखे हुए थे। अज्ञात कारण से छपरे में आग लग गई। घटना के बाद ग्रामीणों में अफरा तफरी मच गई। निजी साधनों से आग पर काबू पाने का प्रयास किया। इसी दौरान छप्पर में रखे सिलेंडर ने आग पकड़ ली और एक के बाद एक करके ग्यारह सिलेंडर ब्लास्ट हो गए। तेज धमाकों की गूंज से ग्रामीण दहशत में आ गए। हालांकि घटना में किसी प्रकार की कोई जनहानि नहीं हुई है।